वस्त्र नगरी भीलवाड़ा में सिंथेटिक वीविंग मिल एसोसिएशन के चुनाव में तीसरी बार निर्विरोध अध्यक्ष चुने गए संजय पेड़ीवाल ने मंगलवार को पदभार ग्रहण किया। इस दौरान उनके साथ ही संरक्षक मंडल महासचिव, कोषाध्यक्ष और वरिष्ठ उपाध्यक्ष को भी पदभार ग्रहण करवाया गया। इस दौरान पेड़ीवाल का एसोसिएशन के लोगों ने स्वागत भी किया। पेड़ीवाल ने कहा कि पूर्व में किए गए कार्यों के कारण ही उन्हें फिर से निर्विरोध चुना गया है। इस समय सिंथेटिक वीविंग मिल कोरोना नोटबंदी और जीएसटी की मार झेल रही है। हमारी मांग है कि सरकार लॉकडाउन के समय का ब्याज माफ करे, जिससे कि व्यापार करने में राहत मिल सके। मजदूरों के सवाल पर पेड़ीवाल ने कहा कि लॉकडाउन में बाहर गए श्रमिकों में से अब तक 80 प्रतिशत श्रमिक वापस आ गए हैं। इसके साथ ही इस बार असंगठित श्रमिकों से भी बात की है, जिससे कि श्रमिकों की समस्याएं सामने आए।
मुझे एक महासचिव की जिम्मेदारी दी है। मैं सभी सदस्यों का आभार व्यक्त करता हूँ। मैं आप सबको ये विश्वास दिलाता हूँ कि मैं पेड़ीवाल साहब के साथ मिलके और आप सबके सहयोग से वीविंग से रिलेटेड जितनी भी समस्याएं हैं उनको सरकारी हो चाहे ठेकेदारों की समस्याएं हो, हम लोग प्रशासन के साथ मिलके इन सबको अच्छे माहौल में हम लोग सब काम कर सकें या जो औद्योगिक माहौल बना हुआ है वो बना रहे।
वीविंग मिल एसोसिएशन के चुनाव निर्विरोध हुए, जिसमें मैं वरिष्ठ उपाध्यक्ष रमेश अग्रवाल का, का दायित्व निभाने के लिए मेरे को नियुक्त किया गया है। और हमारी वीविंग एसोसिएशन समय समय पे किसी भी प्रकार की भीलवाड़ा में वीविंग यूनिटों के लिए कोई भी अगर कठिनाई आ रही है उसको दूर करने के लिए हमेशा प्रयासरत रहती है और सामाजिक कार्यों के लिए भी वीविंग एसोसिएशन अपना एक महत्वपूर्ण स्थान रखती है।
हमने जो पूर्व में, इससे पूर्व औद्योगिक संगठन के रूप में जो कार्य किया है, उसमें भीलवाड़ा के औद्योगिक विकास के साथ में सामाजिक विकास का कार्य भी किया है। और अब जो हमारी नई टीम आई है, इसमें हमारा विज़न ये है और हम करबद्ध प्रार्थना सरकार से ये करते हैं कि सोलर के ऊपर जो सरकार ने एक्स्ट्रा ड्यूटी वगैरह लगाई है, उसके बारे में हम निरंतर प्रयास करके उसको जो एग्जम्पशन दिया था पहले सरकार ने पूर्व में, वो ड्यूटी पे जो अभी चार्जेस लगे हुए हैं उसको हम हटवाने के लिए सरकार से निवेदन।